REET में टॉपर्स देकर छाया परिष्कार, एक नहीं दो नहीं बहुत सारी सफलताएं देकर परिष्कार। REET में टॉपर्स देकर छाया परिष्कार, एक नहीं दो नहीं बहुत सारी सफलताएं देकर परिष्कार ने बनाया अपना रिकॉर्ड। तो कैसे हासिल की सफलता हमारे इस टॉपर ने, जानते हैं इसकी जबानी।
हाँ नमस्कार मित्रों, मैं हूं राघव प्रकाश और मैं श्रीमती हेमलता यादव से बात कर रहा हूं। मालूम है हेमलता यादव कौन है? ये 2021 की REET लेवल फर्स्ट में 150 में से 143 मार्क्स लेने वाली लड़की है। 150 में से 143। और देखिए कहाँ, अलवर में, अलवर के मुंडावर में और गादुवास जैसे छोटे से गांव में रहती है। बताइए, वहां से इसने कोर्स लिया परिष्कार का और उससे ऑनलाइन कोर्स लिया और उससे 150 में से 143 मार्क्स लेकर के आई। आ, स्वागत है हेमलता बेटा, तुमने बहुत बड़ा काम किया, ये तो बहुत बड़ा अचीवमेंट है। 16 लाख लोग जहां बैठ रहे हों, उन लाखों लोगों में से और 143, ये कैसे संभव हुआ बेटा?
ये सब सर आपकी बदौलत है, समझ लो। सर आपने जब लॉकडाउन में पढ़ाना शुरू किया था ना, घर पे कैमरा लगा के, तब से मैंने आपकी क्लासें देखना स्टार्ट किया था।
हम्म, हम्म,
तभी मैंने सोच लिया कि कोर्स ले लेते हैं सर का, लिख के देखते हैं।
हम्म, हम्म,
फिर आपका कोर्स लिया, फिर मोबाइल नहीं था मेरे पास, फिर यानी कि मेरे हस्बैंड के मोबाइल से मैंने आपकी क्लासेस देखी।
हम्म, हम्म, हम्म,
तब उसमें थोड़ा रिकॉर्डेड क्लासेस, थोड़ा नेटवर्क की वजह से, प्रॉब्लम की वजह से थोड़ा स्लो चलती थी, इसलिए मैंने एंड्रॉयड मोबाइल खरी-, ख़रीदा दूसरा।
हम्म, हम्म,
मेरे जैसे कि ट्वेल्थ के टेंथ के मार्क्स 75 प्लस थे, इसलिए गार्गी पुरस्कार मिला हुआ था।
हम्म, हम्म,
उस रुपए से मैंने अपना मोबाइल ख़रीदा और ख़रीदने के बाद मैंने इसमें बस parishkar World भी रखा और इसी से मैंने पढ़ाई की।
हम्म, हम्म। आ, मित्रों, एक कितने गर्व की बात है, ये बच्ची क्या बता रही है, किस संघर्ष से, किस योजना से और कहाँ से पैसे जुटा करके और इसने मोबाइल खरीदा, एंड्रॉयड मोबाइल खरीदा और उससे फिर इसने parishkar World से, तो parishkar World से कैसे जुड़ी क्या? और तो ऑनलाइन पे तो हेमलता बहुत से चैनल्स हैं, बहुत है, परिष्कार से कैसे जुड़ा हुआ? किसने?
सर यूट्यूब के माध्यम से ही जुड़ी थी।
यूट्यूब के माध्यम से। तो औरों को भी तो क्लास देखी होगी आपने परिष्कार के साथ साथ, तो फिर औरों से क्यों नहीं जुड़ पाई और परिष्कार की तरफ कैसे अट्रैक्ट हो गई?
2018 थी ना, उस वैकेंसी में मेरी बुआ जी की लड़की आपकी कोचिंग में, मतलब कि वो ऑफलाइन कोचिंग की थी उन्होंने, तो मैंने सोचा कि चलो parishkar coaching से करके देखते हैं कैसे।
हाँ, ऑफलाइन कोचिंग की थी। हम्म, हम्म,
मैं यूट्यूब पे क्लासेज ली आपकी, तो पता चला कि अच्छी है कोचिंग।
हम्म।
फिर मैंने इसी से सोच लिया कि इसी से करते हैं।
तो आपकी बुआ जी की जो लड़की बहन है उसका फिर सिलेक्शन हो गया था क्या?
अब की बार हुआ है उसका।
अब की बार हो गया हो गया।
हाँ उसकी प्रॉब्लम हो, उनको फैमिली प्रॉब्लम हो गई थी पहले, अब हो गया उसका।
हो गई, लेकिन अब सिलेक्शन हो गया उसका, अब हो गया। दोबारा और कहीं भी कहीं कोचिंग की क्या उन्होंने?
नहीं, हाँ यहीं वहीं से ऑनलाइन कोर्स ले रखा है उसने भी।
वो परिष्कार की कोचिंग से सिलेक्शन हो गया। उसने भी ऑनलाइन कोर्स ले रखा, उसका सिलेक्शन है।
हाँ
हम्म। अच्छा बताओ कि यहाँ क्या खास बात लगी परिष्कार की कोचिंग जब आपने कोर्स लिया? तो उसमें विशेष क्या बात लगी जिसकी वजह से 150 में से 143 नंबर लाना कोई सामान्य बात नहीं, इतने छोटे से गांव की रहने वाली लड़की, ये कैसे हुआ? ये तो बहुत करिश्मा हो गया है।
सर, मैंने parishkar World की जब ये पढ़ाने का तरीका देखा पीपीटी के माध्यम से, तो मैंने ये पीपीटी एक तरह से सपना सा लगा कि ऐसे भी कोई पढ़ाई कर सकता है।
हम्म। हम्म।
तो मैंने उस सभी पीपीटी को एक पीडीएफ को देखा उनकी, तो उसमें पूरा कंटेंट डला हुआ था।
हम्म। हम्म।
मैंने एक भी बुक्स नहीं खरीदी REET की, क्योंकि आपने सजेस्ट किया था कि गाइडों में सब डाउट क्लियर नहीं होते हैं, अथॉरिटी नहीं है उनमें, इसलिए मैंने बुक्स खरीदने से बचा और मैंने ये आपकी पीडीएफ वगैरह ही पढ़ी थी बार बार।
हम्म। हाँ। हम्म। हम्म। पीडीएफ जो जो पीपीटी की जो पीडीएफ आपको मिल गई उसको आपने अच्छी तरह से उनको बार बार रिवाइज, तो उसमें इतना कंटेंट था कि इतना लिया है,
पीडीएफ हाँ, उन्हीं को बार बार रिवाइज किया मैंने, बार बार। बिल्कुल था, इससे भी बहुत ज़्यादा था सर।
बहुत ज्यादा था।
हाँ
हम्म। तो ये तो ये तो बहुत बड़ी बात हुई कि इसका मतलब है कि केवल पीपीटी के पीडीएफ को देख करके और बच्चों 150 में से 143 नंबर ले आना। अच्छा, हिंदी मैं अलग अलग थोड़ा सब्जेक्ट के बारे में बात करता हूँ।
सर, हिंदी तो आपकी ऐसे ही आपने जो लॉकडाउन में क्लासेज ली थी ना, उन्हीं से हो गई थी मेरी।
हाँ। अच्छा।
हाँ सर, हिंदी तो, और मैं हमेशा आप जो टेस्ट सीरीज चला रहे थे ये पीएसआई वाली की, इनमें मैंने सभी टेस्टों में भाग लिया था और मैं रैंक भी अच्छी लेके आती थी।
हम्म। हम्म। हम्म।
और आपने कभी <laughs> अनेक बार यानी कि फ़ोटोज भी मंगवाई मेरी और लगाया भी था, इससे मेरा कॉन्फिडेंस आया।
हाँ। हाँ हाँ। हाँ हाँ हाँ।
और आप अक्सर कहते थे कि रिजल्ट आएगा तब देखना कि खोदा पहाड़ निकली चुईया वाला <laughs> वो होगा, तो इसलिए सब हो पाया, ऐसा ही हुआ।
और ऐसा ही हुआ। <laughs> मेहनत काफी की और पेपर जो है, पेपर में बहुत अच्छा स्कोर कर पाई।
हाँ
बहुत से लोग हिंदी पढ़ाते हैं तो, लेकिन यहाँ परिष्कार में हिंदी पढ़ाने से क्या खास बात हुई कि
सर, आप जब हिंदी पढ़ाते थे तो मुझे ऐसा लगता था जैसे मैथ पढ़ा रहे हो।
मैथ्स पढ़ा रहे।
हाँ, क्योंकि पूरा एनालिसिस करते थे, संधि हुई, संधि पढ़ाते थे, उसमें प्रत्यय भी, उपसर्ग भी और ये सभी क्लियर हो जाते थे एक तरह से, और शब्द शुद्धि तो बिल्कुल हो जाती थी।
हम्म, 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 शब्द शुद्धि हो, हो जाती थी बिल्कुल।
हाँ
हम्म। आप हिंदी में अच्छे मार्क्स आए होंगे?
हाँ सर, तीस में से तीस आए।
तीस में से तीस?
हाँ सर।
क्या बात, अब तो मैं तुमसे पढ़ूंगा hemlata. <laughs> मेरे तो तीस में से तीस मार्क्स नहीं आते, मेरे तो देखो आंसू आ रहे हैं अभी। <laughs> तीस में से तीस तो मेरे मार्क्स नहीं आ सकते थे hemlata. अब मैं तुमसे हिंदी पढ़ने जा रहा हूं देखो। अच्छा बताओ संस्कृत में क्या हुआ?
संस्कृत में भी सर तीस में से तीस है।
तीस में से तीस, कमाल है। तो तो हमारी तो नमिता जो है उसको भी संस्कृत तुमसे पढ़नी पड़ेगी। आ नमिता आओ देखो। <laughs> नमिता आपको आपको ऐसे स्टूडेंट से मिला रहे हैं जो तीस में से तीस, तो मैं मैं तो हिंदी में तीस में से तीस नहीं लाता, तुम भी संस्कृत पता नहीं तीस में से तीस लाती या नहीं लाती।
हेमलता बहुत बधाई, एक सौ तियालीस तुमने तो <laughs> कमाल कर दिया, बहुत बहुत बधाई हो। अच्छा हेमलता, कुछ अपने साथियों को थोड़ा सा एक्सप्लेन करो कि संस्कृत बहुत जटिल भाषा है और तुम चूंकि बैकग्राउंड तुम्हारा रूरल रहा है और वहाँ जहाँ तक हमने सुना है कि बहुत अच्छी टीचिंग जो है संस्कृत को लेके, जैसा हमारे बच्चों का फीडबैक हम लोगों को, हाँ टीचर नहीं मिल पाते, उनका खुद का उच्चारण जो है बहुत अशुद्ध होता है और जो व्याकरण बहुत जटिल है, तो संस्कृत ने कैसे तुम्हारी मदद करी, परिष्कार की टीचिंग ने तुम्हारी कैसे मदद करी बेटा?
टीचर नहीं मिल पाते, यानी कि आप पढ़ाते थे संस्कृत तो बहुत ही सरलता के साथ और एकदम बच्चों का अंदर तक जान लेते थे कि बच्चे कहाँ पर मतलब कि कठिनाई महसूस कर रहे हैं, तो वहीं पे हम आप यानी कि जो भी डाउट होता था उसको क्लियर कर देते थे। और जो पट धा, ये धा, धातु वगैरह थे, धातु रूप शब्द रूप, इन्होंने आपने कहा कि काम करते हुए, चलते हुए, सोते हुए इनको आप रिपीट करा करो, ठीक है, तो उसी ये सब हमने जो जो मैम ने गाइड किया उसी अनुसार हमें याद।
अच्छा हेमलता, तुम बताओ कि तुम जब लाइव सेशन में आ, मेरे साथ जुड़ती थी तो तुम वो झांसी की रानी में से एक हुआ करती थी क्या?
यस।
<laughs> मैं एक वाकया सर यहाँ पर शेयर करती हूँ। जब हम लोग लाइव क्लास लेते थे तो हम जब क्वेश्चन सॉल्व करते थे तो बॉयज़ वर्सेस गर्ल्स में कंपटीशन रहता था, तो बॉयज़ तो हमारे शेर होते थे और लड़कियां हमारी झांसी की रानियाँ होती थी। तो कई बार बॉयज़ जैसे जवाब नहीं दे पाते तो वो कहते थे कि मैडम जंगल में नेट नहीं आता। <laughs> तो इस तरीके से इन दोनों के बीच में कंपटीशन रहता था। तो मैं ये जानना चाहती हूँ कि लाइव जो क्लासेस रही उन्होंने तुम्हारी कितनी मदद करी?
सारी लाइव ही मदद है ये तो मेरी, तो यानी कि सारी पढ़ाई है जो यानी कि लाइव ही हुई है, और रिकॉर्डर भी मैंने पहले देख ली थी, लेकिन लाइव क्लासेज जो बाद में चलाई थी आपने, ये जब लॉकडाउन लग गया था उसके बाद कोचिंग नहीं खुली थी, तो दो बार आपने लाइव क्लासेज कोर्स दोबारा से करवाया था, उसमें यानी कि बहुत ज़्यादा तैयारियां जो स्ट्रॉन्ग हुई हमारी।
हम्म, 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 हम्म,
इसके साथ ही आपने टेस्ट सीरीज, रीट बुलेट, प्रतिभाशाली क्लासेज और रीट बूस्टर ये सभी चलाए। इससे हमें ये इतना लंबा लंबा समय है ये बोरिंग नहीं लगा और हम पता नहीं चला कैसे निकल गया।
हेमलता, ये जो हमने रीट बुलेट चलाया था परिष्कार में, वो एक्चुअली मैं कोई मैं किसी का यहाँ पे नाम नहीं लूँगी, लेकिन ऐसा प्रोग्राम कोई इंस्टीट्यूट नहीं लेकर आया।
किसी ने।
वो एक तरह से कहोगे शताब्दी एक्सप्रेस जैसा था रीट बुलेट और रीट बुलेट रिटर्न्स, दो प्रोग्राम परिष्कार ने लॉन्च किए, उन्होंने तुम्हारी क्या मदद करी क्योंकि पूरा क्वेश्चन बेस्ड थे?
यस मैम, एक तो इसमें खास बात ये थी कि ये टॉपिक वाइज थी,
हम्म,
बहुत बढ़िया।
टॉपिक वाइज थी, पहले टॉपिक पढ़ो, बच्चे पहले टॉपिक पढ़ लेते हैं
हम्म।
हम्म,
और फिर उस रीट बुलेट की रीट बुलेट की जो क्लास है उस टॉपिक को देखते हैं, तो उससे उसका स्ट्रोंग होता है और वो एक तरह से स्थायी हो जाता है ज्ञान।
हम्म, वेरी Very good very
हमेशा के लिए।
हम्म।
वो आज भी यदि मेरे से कोई पूछे तो मैं बता सकती हूँ।
हम्म।
फार्मर वाली आपने कहानी बताई थी कि मैं भी एक किसान का बेटा रहा हूँ, ऐसे।
हम्म हम्म। तो उस कहानी से कुछ लगा कि हम भी किसान हैं और एक सौ तियालीस ला सकते हैं, हैं?
यस सर यस सर मैंने एक बार पूछा भी था आपसे कि दो महीने रहे हैं तो कैसे तैयारी करें सर?
हाँ।
तो आपने कहा कि दो महीने में तो रैंक ला सकते हो आप।
हाँ।
तो <laughs> उसी से और क्या।
और रैंक लिया है?
<laughs> तो मैं ये जानना चाहती हूँ कि रीट बूस्टर उसने तुम्हें कैसे बूस्ट किया, क्योंकि वो हमारा आखिरी प्रोग्राम था, एग्जाम से जस्ट पहले हमने रीट बूस्टर लॉन्च किया था परिष्कार ने, तो उसने तुम्हें कैसे बूस्ट किया?
यस जैसे ये थ्योरी वगैरह तो पढ़ पढ़ के बोर हो गए थे और टेस्ट सीरीज सीरीज जो बढ़िया होती है,
बिल्कुल।
हम्म।
यानी कि एक तरह से कोई गलतियां ना हो, अशुद्धियाँ ना हो, ऐसी टेस्ट सीरीज चाहिए थी और ये हमने parishkar world से ली और इससे हमें यानी कि पूरे सहयोग रहा आपका।
हम्म। हम्म। हम्म।
सभी टीचर्स का मैं धन्यवाद बोलना चाहती हूँ, उन्होंने सभी सब्जेक्टों में हमारा साथ दिया। एक तरह से ऑनलाइन होना और ऑफलाइन होना बहुत अंतर है। एक तो ऑनलाइन पढ़े और एक ऑफलाइन। ऑफलाइन में तो बच्चा सामने होता है कि सभी प्रॉब्लम समझ जाता है टीचर, लेकिन ऑनलाइन में नहीं समझ पाता है। वैसे आपने सभी जैसे कि कम लेवल का और उच्च लेवल के बच्चे को देखते हुए सारा कंटेंट है जो क्लियर करवाया।
जो टेस्ट सीरीज लास्ट में हुई, उन टेस्ट सीरीज में ऐसी क्या खास बात थी जिससे कि 150 में से 143 अंक ला सकने की सामर्थ्य पैदा की? बात क्या थी उसमें?
सर एक तो आप क्वेश्चन बनाते तब ऐसा लगता था कि जैसे एग्जामिनर बना रहा सभी, और एग्जामिनर के जैसे क्वेश्चन बनाना ये, ये बहुत मुश्किल होता है, और जो आपने बनाए और हमें दिए और उससे हमें पता चला कि क्वेश्चन ऐसे आते हैं और ये सब हम कर पाए और कॉन्फिडेंस।
हम्म, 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 हम्म। नहीं, हम लोग काफी गुगली फेंकते थे उसमें। <laughs> बहुत गुगली फेंकते थे और विकेट आउट हो जाते थे, हम लोग गलती कर जाते थे। उन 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 प्रश्नों से क्या लाभ हुआ?
लाभ यही हुआ सर कि हम आज 150 में से 143 ले पाए। मेरे लिए तो ये सपना ही है
सब नहीं।
हेमलता, एक छोटा सा प्रश्न मेरा और है।
यस
रीट बूस्टर का जब हमने फर्स्ट फेज दिया था वो हमने सारे जितने भी हमारे यूट्यूबर्स थे सबके लिए वो फ्री था, लेकिन जब रीट बूस्टर सेकंड हमने जब जारी किया तो वो हमने उसके 5 टेस्ट हमने उसमें दिए और वो पेड था और बहुत अच्छी, अ, रेट थी उसकी, ऐसी बात भी नहीं है।
यस यस
लेकिन उस, अ, रीट बूस्टर के लिए मैं तुमसे ये पूछना चाहती हूँ कि जो सेकंड फेज parishkar world ने पेड किया, क्या उसका तुम्हें कोई फायदा हो या तुम्हें ऐसा लगता है कि परिष्कार ने उसको पेड करके कोई गलती करी?
नहीं मैम, ऐसा कुछ नहीं।
आपने लिया ना वो पेड लिया ना?
हाँ लिया मैम, लिया सर।
हम्म।
वो क्या है कि जो फ्री वाली थी उसमें बच्चे क्या होते हैं, फ्री वाले में घूमते रहते हैं इधर उधर, लेकिन जो पैड जब देते हैं तब सोचते हैं कि ये कुछ कर रहे हैं, कुछ लूट रहे हैं इस तरह से,
हम्म, हम्म,
हम्म हम्म।
लेकिन वो अपनी क्वालिटी को छुपाना चाहते हैं कि क्वालिटी जो कोचिंग की अलग सी होती है वो पेड़ में ही दिखा सकते हैं, और जो जो फ्री वाली होती है उसकी कोई वैल्यू नहीं समझता बच्चा।
हम्म, हम्म, हम्म।
और जो पेड जो टेस्ट सीरीज चलाई थी आपने, उससे एक तरह से बच्चा आगे निकला और ये सब हो पाया, यानी कि मैंने उससे बहुत ज़्यादा लाभ लिया।
हम्म हम्म।
आ, तुम्हारी ये जो स्कोर को बढ़ाने में उस पेड वाले ने काफी मदद की, मदद की है। हम्म।
और शायद हमारा काफी सारा रीट का जो सर पेपर आया है वो उस बूस्टर में से मैच हुआ है।
यस मैम, यस। उसमें क्वेश्चन है जो रिपीट भी हुए हैं और उसके आधार पर ही पेपर थोड़ा बना है सर।
या हमने कोशिश की थी उसमें कि हम एग्जामिनर के पेपर सेटर के बिल्कुल माइंड सेट में घुस जाएं और वहां से प्रश्न बना करके क्या प्रश्न पॉसिबल हो सकता है वो बच्चों को दें, और उस तरह से वो तैयार किया और उससे बच्चों को, जैसे तुम कह रही हो, बच्चों को काफी लाभ हुआ। चलो डॉक्टर नमिता शर्मा आपको विदा करते हैं। आपने बहुत प्यारे सवाल पूछे संस्कृत के और संस्कृत में 30 में से 30 दिलवाया।
तीस बिल्कुल hemlata,
आ, ये श्रेय आपको भी जाता है और ये hemlata को भी जाता है, इसने लिया।
एक बार और तुमको parishkar world की टीम की तरफ से बेटा बहुत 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 बधाई।
मित्रों, डॉक्टर मोहित दीक्षित का हम स्वागत करते हैं। दीक्षित जी, आपने hemlata को पढ़ाया, शिक्षा मनोविज्ञान पढ़ाया और ये बच्ची देखिए 150 में से 143 नंबर लेकर के आई है। अब hemlata, शिक्षा मनोविज्ञान का पेपर कैसा हुआ?
मैं सर शिक्षा मनोविज्ञान जब मैंने पेपर स्टार्टिंग किया तब मैंने पिछले पेपर की वजह से मैंने थोड़ा डर सा लगा कि इसमें भी थोड़ी कठिनाई आ सकती है, लेकिन जब अब अब इस parishkar world से जब मैंने ये क्लासेज ले रखी थी, मोहित सर से जब मैंने पढ़ रखा था, तो मेरे लिए ये आसान हो गया साइकोलॉजी का पेपर।
हम्म, हम्म,
और तब मैंने जब स्टार्ट किया पेपर देना तो मुझे बहुत ही क्वेश्चंस हैं जो उनकी जो लैंग्वेज है बहुत ही ईजी लगी।
बहुत इजी लैंग्वेज लगी। या मोहित जी?
अ, बेटा देखो, मैं तो आत्मविभोर हूँ तुम्हें देख के। मैंने देखा है कि देखिए आप लेडी हैं, महिला हैं और वो शक्ति और संघर्ष दोनों का एक रूप होती है और वो दोनों रूप मैंने आप में देखे।
हम्म,
आप में वो शक्ति, वो साहस था कि आपने इतने बड़े कंपटीशन को फाइट किया और न केवल फाइट किया, एक बहुत अच्छा स्कोर आप लेके आए हैं। और संघर्ष जो आपने बताया वो आपके साथ था बिल्कुल। तो आपने दोनों चीज़ों को थामा है, आपने कंपटीशन को भी थामा है, आपने अपने उस परिवार को भी थामा है जहाँ से आप हैं, और वो संघर्ष करने के बाद आप यहाँ तक आए। तो मैं अपने आप में गौरवान्वित हूँ जब मैं आपसे बात कर रहा हूँ। तो मुझे बहुत अच्छा लग रहा है आपसे बात करके।
अ, बेटा एक बात मैं ये जानना चाहूँगा कि कई बार हम कहते हैं कि ऑनलाइन प्लेटफॉर्म उतना बच्चों तक पहुँच नहीं रख पाता, मतलब बच्चे उसे कम समझ पाते हैं। अभी आपने बात की कि शिक्षा मनोविज्ञान शुरुआत में आपको लग रहा था कि कठिन विषय है और धीरे-धीरे वो आप पढ़ते चले गए, आपने वीडियोस देखे और वो आपके लिए सरल होता चला गया। तो वो क्या बातें थी, वो सफ़र बताओ जो उस कठिन को सरल की तरफ ले आया।
सर मेरा साइकोलॉजी है जो बहुत ही यानी कि डिफ़िकल्ट था मेरे लिए, यानी कि जो 2018 का मैंने एग्ज़ाम दिया था उसमें केवल 14 मार्क्स ही आ रहे थे,
हम्म, ओके,
तीस में से केवल चौदह चौदह
14 मार्क्स, हाँ।
14 मार्क्स,
या
और अब मैं यानी कि उससे दुगने लेके आई हूँ।
28 मार्क्स,
अट्ठाईस, वेरी गुड।
हाँ जी। और इस इसका यानी कि सब सारा योगदान है जो मोहित सर को जाता है।
हम्म
मैंने इन सर के अलावा और किसी से नहीं पढ़ा और मैंने इसी इन सर से ही समझ में आया था, यानी कि एक टीचर से यदि आप किसी से पढ़ रहे हो लेकिन एक टीचर से पढ़ो।
हम्म।
साइकोलॉजी एक ऐसा सब्जेक्ट है जो एक टीचर से पढ़ोगे उतने कम कंफ्यूज होगे, यह ऐसा सर ने भी बोला था।
हम्म हम्म।
और इसलिए मैंने इन सर से ही पूरी क्लासेज साइकोलॉजी की और पीडीएफ्स हैं जो पूरी सर की पढ़ी है।
तो इनके मोहित जी के पढ़ाने में क्या, इसकी पीपीटीज में वो क्या बात है जिसकी वजह से आपको काफी अच्छा लाभ हुआ?
सर एक तो जब हम लाइव क्लासेज में जो डाउट पूछते थे तो इनका ये बहुत ही अच्छे से एनालिसिस करके और तब जवाब देते थे।
हम्म। हम्म।
और साइकोलॉजी में यानी कि एक तरह से उदाहरण देके, उदाहरण के साथ इन्होंने एग्जाम्पल दे देकर और हमें समझाया।
हम्म। हम्म। अच्छा, वो जो पीपीटी तैयार करते थे उसमें जो
पीपीटी की एक खास बात यह है कि सर उसमें डायग्राम्स थे, इसके साथ ही उसमें अलग-अलग टॉपिक्स, टॉपिक के अलग-अलग, यानी कि सर जो टॉपिक में जो खास बात क्या होती है वो ही डाल रखी थी पीपीटी में, ऐसी यानी कि फालतू कंटेक्ट है वो नहीं डाल रखा था,
हम्म वही डाल रखे या हाँ, फालतू कंटेंट नहीं था उसमें, वो काम की चीज थी।
नहीं। यस।
राइट।
और उसी ने यानी कि जब एग्जाम टाइम जब 10 दिन बचते हैं तब मैंने साइकोलॉजी क्लास तो ले नहीं पाते कि इतना टाइम लग जाता है, तो मैंने उस पीडीएफ को बार बार रिवाइज किया था
हम्म। हम्म। पीडीएफ को बार बार और उससे साइकोलॉजी में फायदा।
और उसी से मैंने साइकोलॉजी को
बिल्कुल।
राइट,
इतना यानी कि स्ट्रॉन्ग बनाया।
ओके।
सर ये वास्तव में एक ताकत है अपनी पी, अ, जो पीडीएफ है, क्योंकि अपनी पीडीएफ प्रिंटेड है, वही चीज़ है जो आप पीपीटी में देखते हैं।
रंगीन है वो, रंगीन भी है।
तो जब आप उसे पढ़ते हैं तो बिल्कुल वो आपको ऐसी ही लगती है कि हम लाइव में उसके संग चले जा रहे हैं। और अच्छा लगा बेटा कि 14 से 28 बिल्कुल दुगना आपने फासला तय कर लिया। तो बिल्कुल हम सबकी तरफ से आपको बहुत बहुत बधाई और बिल्कुल आप आगे और सफलताएं हासिल करें, ऐसे ही मुस्कुराते रहें।
ओके, धन्यवाद, धन्यवाद मोहित जी।
धन्यवाद अच्छा बेटा।
राइट। आप मित्रों, हम हेमलता जी के पति श्री संजय जी से बात कर रहे हैं। ये बड़ी बहुत प्यारी और नाजुक बात है कि संजय जी का अपना रोल रहा होगा। ये दोनों खेती में काम, खेत में काम करते हैं, खेती करते हैं, सभी तरह के काम करते हैं। मियाँ में भी दोनों जुटे रहे, खेती में भी जुटे रहे और इसके बीच में हेमलता ने अपनी तैयारी की और 150 में से 143 नंबर लेकर के आए। तो संजय भाई, आपका बहुत स्वागत है।
नमस्कार सर।
आपके ये तो बहुत बड़े गर्व की बात है कि आपकी पत्नी हेमलता जो है इतना अच्छा स्कोर कर पाई, 150 में से 143 ले पाई।
जी।
और ये कैसा महसूस, कैसा महसूस कर रहे हैं आप?
बहुत अच्छा महसूस कर रहे हैं सर।
हाँ।
सबसे पहले धन्यवाद तो parishkar world का धन्यवाद है जो ये कोर्स लिया मैंने अट्ठारह सौ रुपये में कोर्स खरीद के दिया, क्योंकि इतनी महंगाई है और इतना ज़्यादा वो नहीं है अपने पास, बस ज़मीन है थोड़ी बहुत है, उससे ज़मींदारा कर लेते हैं, कुछ अपना मजदूरी वगैरह का वो कर लेते हैं।
हाँ। हाँ। हम्म, हम्म। हम्म। हाँ, हाँ। हम्म,
उससे कोचिंग दिलाना तो महंगी है कोचिंग, तो ऑफलाइन कोचिंग दिलाएं तो मैंने देखा ये सबसे बढ़िया रहेगा अगर जे कोर्स से कर पाएगी, घर का भी काम हो जाएगा और अपने मम्मी पापा के पास भी काम में भी जुटा देगी।
हम्म, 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 हम्म,
सबसे बड़ी मान बात तो ये है कि मम्मी पापा के साथ में जो भी काम होता था वो करवा देती थी और सहयोग फुल किया।
हम्म, हम्म,
मम्मी पापा ने भी खूब फुल सपोर्ट किया है कि भाई तुम पढ़ो, अच्छी तरह से तैयारी करो, कोई भी दिक्कत आए तो हम आपके साथ हैं।
बहुत अच्छा, हम्म, हम्म, हम्म,
सबसे बड़ा धन्यवाद तो ये है मेरा मम्मी पापा का, जो हमने पढ़ने के लिए कभी भी वो नहीं किया।
हम्म,
जी अड़ोस पड़ोस के आजकल होता ही है, कोई भी कुछ भी कहते रहते हैं कि भाई ये अब काम आप कर रहे हो, पढ़ाई करें, ये ऐसे क्या होगा क्या नहीं होगा, वो आलोचना करते हैं।
हम्म, हाँ, हाँ, ये, हाँ, बिल्कुल आलोचना करते ही रहते हैं लोग। हाँ,
लेकिन फिर भी हमारे मम्मी पापा ने फुल सहयोग दिया।
हम्म, बहुत सहयोग किया। चलिए, बहुत ही आपके मम्मी पापा का बहुत धन्यवाद, इस बच्ची को इतना आगे बढ़ने में उन्होंने बहुत सहयोग किया। अ, इसमें हेमलता में क्या खास बातें थी अच्छी जो आपको लगा कि और ये इतना अच्छा स्कोर कर पाई, इतनी मेरिट में आ पाई?
जैसे किसी चीज़ का भूत सवार हो जाता है उस तरीके से इनको बस पढ़ाई का जुनून था कि मेरे को कुछ करके दिखाना है।
हाँ, हाँ, हाँ।
जो 2018 की भर्ती थी उसमें एक नंबर से रह गई थी, एक नंबर से रह गई थी।
हम्म, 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 हम्म,
तो इसने कोई किसी ने कोई बात बोल दी कि भाई तू तो बस ऐसी तैयारी की है, अड़ोस बोल ही देते हैं, आलोचना कर देते हैं, तो ये थोड़ा डिप्रेशन में आ गई थी।
हम्म, बोल ही देते हैं, बोल ही देते हैं, हाँ, हाँ, डिप्रेशन में आई,
उसमें फिर हम भी घबरा गए थोड़ा, अगर डिप्रेशन में आ गई ये कैसे हो पाएगा।
हाँ, हाँ, हम्म, हाँ,
एक महीने तक मैंने झुंझुनू हॉस्पिटल में एडमिट रखा,
ओहो, ओहो, क्या क्या बात, बहुत नहीं, लेकिन, लेकिन ये संवेदनशील बच्ची है, इसने किसी चीज को मन में बिठा लिया और मन में बिठा करके वो पहले तो डिप्रेशन हुआ और उसके बाद में फिर वो संकल्प में बदल गया आ, बच्चों, ये खास बात है, ज़िंदगी में इस प्रकार के डिप्रेशन आते हैं और हम लोग अपने आप को बहुत छोटा कमज़ोर समझने लगते हैं, लेकिन वहीं पर फिर ये चेंज कैसे हुआ?
उसके बाद में साल भर तक की इसकी दवाई चली।
ये आप बहुत बड़ी बड़ी प्यारी बात कह रहे हो। मैं आपके आंखों में आंसू देख रहा हूँ, ये मैं सोचता हूँ कि बहुत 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 बड़ी बात है। या ये जो चेंज हुआ, ये फिर कैसे इस सारी चीज़ से निकले कैसे? ये तो बहुत बड़ी बड़ी प्यारी बात कह रहे हो।
ये हमारे परिवार वालों का सहयोग है सर इसमें, माँ बाप का, भाई का, तीन भाई हैं सर,
परिवार वालों का, माँ बाप का सहयोग है। माँ बाप का। कितने भाई भाई कितने हैं आप? तीन भाई। आप कौन से नंबर पर हैं?
छोटा ही छोटा हूँ
आप छोटे छोटे। तो माँ बाप ने क्या किया कि फिर इस बच्ची को निकाला और कैसे हुआ?
सर। दवाई ववाई दिलाने में और अपना जो भी था कि भाई जैसे भी पढ़ाई में इनको कुछ भी नहीं करने में, अब भाई जैसे तुम करो अपना बढ़िया पढ़ाई करो
हम्म। शाबाश शाबाश, बहुत सहजता रही और कोई दबाव नहीं डाला इस पर। हाँ।
जी।
अब हेमलता, मैं तो ये सवाल तुमसे पूछना चाहता हूँ, ये तो बड़ी बहुत प्यारी अच्छी दिशा में चली गई बात कि कैसे वो तुम्हारे ऊपर क्या दबाव रहा और दबाव से तुम बाहर कैसे निकली?
सर ये सही बात है कि मैं एक तरह से बचपना आ गई थी मेरे अंदर।
हम्म।
मैं जैसे बचपन में करते हैं ना बच्चे, इस तरह से कर ले करने लग गई थी जब मैं डिप्रेशन में चली गई थी ना तब।
हाँ। हाँ हाँ हाँ। डिप्रेशन में चली गई। हम्म।
इसमें यानी कि मेरे ससुर जी का और मेरी सास जी का बहुत सहयोग है।
हम्म
उन्होंने कहा कि एक एग्ज़ाम देने से कोई ऐसे थोड़ी है कि तू अभी की बार ही एक ही मौका मिले सकी तो एम ए तेरे सबकी मतलब कि वो हो गया, ख़त्म हो गया, यानी कि अगली बार फिर वैकेंसी आएगी, फिर देना, अच्छे नंबर आएंगे तेरे, मतलब कि चिंता मत कर, इस तरह से दिलासा दिलाई।
वेरी गुड, बहुत अच्छा। हाँ हाँ। या हाँ।
इसलिए मैं थोड़ी हिम्मत आई मेरे अंदर और मैंने फिर दवाइयाँ भी बंद कर दी डिप्रेशन की धीरे धीरे।
हम्म। हम्म। हम्म।
और फिर यानी कि जब मैं पढ़ती थी तो कोई मुझे डिस्टर्बेंस नहीं करता था कि पढ़ाई कर रही है तो करने दो।
हम्म। हम्म।
और जब मेरा मन करता था काम करने का तो मैं काम करती थी, यानी कि फुल सपोर्ट था पढ़ाई के प्रति।
हम्म। हम्म।
और मैं ये सभी यानी कि सास ससुर को अपने कहना चाहूँगी कि अपने बहुओं को जो पढ़ना चाहती हैं उनको पढ़ाएं आप, उनको आगे बढ़ाएं।
हम्म। हम्म। हम्म।
मेरी शादी तो 2013 में हो गई थी सर।
और आठ साल पहले।
हाँ हाँ सर, ये जब मैं ट्वेल्थ क्लास में थी और ट्वेल्थ करने के बाद मेरा यानी कि एसटीसी में नंबर आ गया था, फिर मैंने एसटीसी की।
हम्म। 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 हम्म।
और ये सब रुपए है जो मेरे यानी कि ससुर जी ने लगाए हैं।
हम्म।
कभी भी ये जब मैं रुपए मांगती थी तो उन्होंने कभी भी मुझे मना नहीं किया, यानी कि ये रुपए किस लिए ले जा रही है, क्यों ले जा रही है, इतने रुपए कहाँ से आएंगे, इस तरह से ये कुछ बातें हैं जो कभी भी नहीं कही।
क्या बात, क्या बात। या हम्म। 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 बहुत शाबाश।
उन्होंने फुल सहयोग किया है, यानी कि पढ़ाई के प्रति वो बहुत ही ज़्यादा वो है अवेयर है।
हम्म। बहुत अवेयर हैं, जान जागरूक हैं और उन्होंने ऐसा किया।
यस।
और देखो
उन्होंने इन तीनों भाइयों के प्रति भी बहुत ज़्यादा रुपए खर्च किए हैं, लेकिन नौकरी तो किस्मत की होती है नहीं, ये नहीं लग पाए।
हम्म, हाँ हम्म,
लेकिन उन्होंने कहा कि यदि ये भी है जो बेटियों के समान ही है वो भी।
बहुत अच्छा, बहुत अच्छा,
इन्होंने अपनी बहुओं को बहुएँ ने मान के बेटी माना और बेटियों की तरह ही हमें पढ़ाया।
बेटी माना आपको पढ़ाया, बहुत अच्छा। आ, देखो बच्चों, मैं यहाँ पर दो तीन बातें बहुत अच्छी से निकल रही हैं आप लोगों को देखिए। बहुत से बच्चे REET में अभी काफ़ी कम नंबर लाए होंगे और हो सकता है उनका आगे चल करके नौकरी न लगे, लेकिन हेमलता से सीख सकते हैं। बहुत से माँ बाप हेमलता के सास ससुर से सीख सकते हैं, बहुत सी लड़कियों के पति संजय से सीख सकते हैं कि कैसी विपरीत परिस्थितियों में पत्नी का साथ देना, उसको डिप्रेशन में अस्पताल में भर्ती कराना, वहाँ से दवा ले आना और उसके बाद हिम्मत बढ़ाना, सास ससुर के द्वारा हिम्मत बढ़ाना, फिर एक बच्ची का दवा छोड़ करके वापस एक जुनून की तरह जुट जाना और उसके बाद 150 में से 143 नंबर लाना। देखो जिंदगी किस प्रकार का क्या वापस यू टर्न लेती है और इतनी ऊंचाइयों तक ले जाती है। इसलिए डिप्रेशन का जिंदगी में कोई स्थान नहीं है, किसी को कमज़ोर होने की ज़रूरत नहीं है। सिर्फ एक दूसरे और जो मोर्चे के लिए अपने आप को तैयार करना, दूसरे अटेम्प्ट के लिए तैयार करना है। तो जो बच्चे अभी REET में कहीं कमज़ोर रह गए, किसी भी एग्जामिनेशन में कमज़ोर रह गए, आप लोग फिर से वापस अपने आप को मजबूत करो। और ये धर्म है हमारे परिवार के और दूसरे सदस्यों का कि ऐसे कमज़ोर भी महसूस कर रहे बच्चों को हिम्मत बंधाएं और वे उनको आगे बढ़ाएं। ऐसा ये हेमलता के साथ देखो हो गया ना, हेम, हेमलता का इतिहास बदल गया ना, ये ये काम हुआ। आ, संजय जी, आ, आ, हेमलता का ये बड़ा बारीक मामला था, कैसे कैसे, तो आपने, आप किस स्थिति से, मनस्थिति से गुजरे और आखिर तक ये कैसे हुआ और अब आप कैसे महसूस?
हम तो बस यही सोचते हैं कि समय का बदलाव है, ये तो चलता रहेगा, लेकिन अपनी मेहनत से ही करते रहना चाहिए। आदमी को कभी भी ये नहीं करना चाहिए कि बस भाई मेरा तो ये हो गया, बस यहाँ तक ही सीमित है, लेकिन चलता रहना चाहिए, बढ़ता रहना चाहिए। जो भी कुछ परिस्थिति आती है ये समझ लेना चाहिए कि समय का बदलाव है, अपनी मेहनत को कभी भी कम नहीं करना।
लेकिन हेमलता जब बीमार थी तब आपने नहीं सोचा कि अब ये लड़की कुछ नहीं कर पाएगी और ये तो ऐसे हो गई?
नहीं नहीं सर, अगर कुछ समय ही खराब है, बस ये सोच लेते हैं हम तो यही सोच के समय खराब है लेकिन सब सही हो जाएगा, कुछ मेहनत करेगी हो जाएगा।
हाँ। अच्छा।
लेकिन इसको ये दिलासा दिलाते रहे, अगर तू मेहनत करेगी कोई बात नहीं, ये तो एक एग्ज़ाम दिया है, फर्स्ट ही तो एग्ज़ाम दिया है, अभी काफ़ी एग्ज़ाम है आपके, तो क्या होगा उससे, क्या होगा।
हम्म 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 हम्म
अरे फिर भी आपके पास इतनी क्वालिटी है, आप नौकरी भी नहीं लगोगे तो क्वालिटी आप कुछ भी कर सकते हो, आप पढ़ाई और भी प्राइवेट सेक्टर में भी पढ़ा सकते हो, कुछ भी कर सकते हो, इतनी क्वालिटी है आपके पास।
हाँ। हाँ हाँ।
ये दिलासा दे के फिर इसको बिल्कुल अच्छी तरीके से वो करता।
अच्छा हेमलता, जब दोबारा तैयारी कर रही, ये तैयारी के मूड में आ गई और कोर्स ले लिया, तो वो जो पुरानी असफलता उसने तुमको डिस्टर्ब नहीं किया क्या?
नहीं सर, ऐसा तो कुछ नहीं हुआ। वह वही एक तरह से मैं पहले वाली तैयारी जो 2018 की की थी ना, वो मैं बिल्कुल भूल गई थी।
नहीं हुआ। हम्म। अच्छा, भूल गई थी।
यस सर, बिल्कुल भूल गई थी और मैं एक तरह से उसको दमन कर दिया था मैंने।
हाँ, हम्म। अच्छा।
डिप्रेशन के जो जो टाइम था उसका मैंने दमन कर दिया एक तरह से, भुला दिया बिल्कुल।
हाँ हाँ हाँ। हम्म, हम्म।
और एक तरह से मुझे नया जीवन ही मिला था।
नया जीवन मिला था।
यस सर।
हम्म,
और दुनिया तो हंसने लग गई थी सर कि ये क्या करेगी अब, पता नहीं।
हाँ। अभी हाँ बिल्कुल बिल्कुल।
हाँ, इस तरह से हो ही जाता है। लेकिन मैंने इस हंसी को एक तरह से वो माना, मैंने एक तरह मोटिव, मैं इससे मोटिवेशन हुई, मिला इससे, और इससे प्रेरणा लेके एक तरह से और मैंने अपनी पढ़ाई शुरू कर दी।
हाँ। मोटिवेशन मिला तुमको। हाँ हाँ हाँ।
धीरे धीरे काम भी करती और किसी को पता भी नहीं था कि ये पढ़ती भी है, और मैंने पढ़ाई भी की।
अच्छा एक बात बताओ, इसमें मैं थोड़ा सा कह कि हमारे जो टीचर्स हैं उनके पढ़ाने के तरीके में बीच बीच में मोटिवेट करने के तरीके ने, इसने तुमको क्या मदद की?
यस सर, ये एक तरह से कि टीचर में यही एक तरह से गुण होने चाहिए कि बच्चे को पढ़ाने पढ़ाने से बोर हो जाता है बच्चा, और यदि आप उसको पढ़ाने के साथ साथ उसको मोटिव करोगे और उसे सही गाइडेंस दोगे तो वो एक तरह से पढ़ाई उसको पता ही नहीं चलेगा कब क्लास खत्म हो गई और समझ में भी आ जाएगा।
हम्म, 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 हम्म।
ये सब मिला सर, ये सब परिष्कार, यस सर, ये सब परिष्कार के टीचर्स में सारी खूबियां हैं अच्छे से।
तो ये सब परिष्कार के टीचर से मिला, मोटिवेशन मिला? हम्म, हम्म, या चलो ये बहुत, अब तो चलो एक सफलता हमारे हाथ में है। अब आप क्या सोचते हो हेमलता के बारे में, हेमलता का और आगे क्या भविष्य देखते हैं?
अभी तो सर और कुछ करके दिखाना है।
अच्छा <laughs> अभी, अभी और, और, और दिखा सकती है क्या?
जी बिल्कुल दिखा सकती है।
दिखा सकती है। आ, हेमलता तुम क्या सोचती हो बताओ अपने आगे के भविष्य के बारे में?
सर अब मैंने जैसे कि ये एस टी सी करने के बाद मैंने बी ए फाइनल किया और संस्कृत से कर रखी है मैंने, और सर एम ए भी मैंने संस्कृत से कर रखा है, एम ए कर लिया और बी एड चल रही है मेरी।
अच्छा, बीए फाइनल कर, कर लिया। हाँ हाँ। अच्छा अच्छा। बीएड चल रही है?
हाँ सर, सेकंड ईयर में हूँ मैं बी एड फाइनल में, और अब फर्स्ट ग्रेड और सेकंड ग्रेड की तैयारी कर।
अच्छा अच्छा। ओ। शाबाश, सेकंड ग्रेड और फर्स्ट ग्रेड का बहुत शानदार रास्ता तुम्हारे लिए है। आ, देखो हम तुम्हा, तुम्हें जो है हमारा चाहे सेकंड ग्रेड हो चाहे जो है हमारे पास जो भी कोर्स अवेलेबल होगा वो हम तुम्हारे लिए आ, बिल्कुल फ्री देंगे हम। अब तुमको यहाँ पैसा खर्च करने की ज़रूरत नहीं है और इसलिए तुम अपना भविष्य जहाँ जिस दिशा में बनाना चाहो परिष्कार के कोर्स से वो सब हम आपको अर्पित करते हैं। या हेमलता, एक तुम्हारा बहुत ही पर्सनल सवाल हमसे पूछ रहे हैं, आ, क्योंकि ये सवाल बहुत से लोगों के भाई बहनों के बीच में, माँ बेटे के बीच में और पति पत्नी के बीच में भी होगा कि जब कभी एक व्यक्ति बहुत डिप्रेशन में आ जाए, परेशानी में आ जाए मनोवैज्ञानिक रूप से, तो ऐसे करके आपने संजय जी के साथ में किस तरह से बातचीत की, किस तरह से अपने संकट को खोला और संजय जी ने क्या मदद की, आपने क्या मदद लेने की कोशिश की?
जब सर मैं डिप्रेशन में थी तब तो सर मैं किसी से बातें नहीं करती थी, यानी कि सभी से ऐसे लगता था कि मेरा यानी कि कोई नहीं है, और वैसा इस तरह से आ ही जाता है जब डिप्रेशन होता है तब।
अच्छा। हम्म। या बिल्कुल।
धीरे धीरे जब दवाइयाँ लेती थी तो ज़्यादातर वो नींद वगैरह की दवाई देते हैं, तो सोने के बाद थोड़ा रिलैक्स महसूस करती थी और उसके बाद यानी कि सभी से धीरे धीरे अच्छा बर्ताव करने लगी।
हाँ।
ये सभी अच्छे बर्ताव करते थे तो मैं भी उनसे अच्छा बर्ताव कर
अच्छा बर्ताव करती थी, लेकिन इनका ये बात अच्छी रही कि इन्होंने बर्ताव अच्छा किया तुम्हारे साथ, तुम्हारी उपेक्षा नहीं की।
अच्छा किया सर। परिवार यस सर, यानी कि मेरा जो परिवार है, जो ससुराल वाला, वो बहुत ही अच्छा है।
हम्म।
इसे मैंने तो आज तक ऐसा परिवार कहीं देखा ही नहीं होगा।
क्या बात है, क्या बात है, ये तो बहुत गर्व करने की बात।
बहुत अच्छा परिवार है। यस।
संजय, आपने जब ये बहुत खास तरह से उस खराब स्थिति में आ गई और लगा कि अब ये इसका तो सही होना ही मुश्किल है, अभी तो नौकरी वोकरी की तो बात की बात है, तो उस उस दौरान आपने अपने इनकी बातों को सुनकर के अपने आप को हिम्मत कैसे बंधाई, इनकी हिम्मत कैसे बंधाई?
सर हिम्मत तो बनानी पड़ती है, अगर जो इसकी तरह से ही थोड़ा सा वो कर लेंगे तो फिर कैसे काम चलेगा। अपना खुद का भी तो उस ख्याल रखना है, आगे बहुत ज़िंदगी जीनी है उसको।
राइट, बहुत बहुत वाह
अगर जो ऐसे ही कर लेंगे तो फिर खुद भी वो हो जाएंगे, इसकी तरह ही डिप्रेशन में आ जाएंगे।
वाह, बहुत अच्छा, बहुत अच्छा। तो आपने बजाय कि इसके समस्या से घिर जाने के हिम्मत रखी।
हम्म, इनको खुशी के माहौल में, थोड़ा खुशी के माहौल में रखने के लिए हंसी मज़ाक, कोई ग- गलत भी काम जैसे हो जाए काम, या कोई डांट डूट का ऐसा काम हो जाए, ये हमारे से थोड़ा झगड़ा भी अगर जो हो जाए, हो ही जाता है पति पत्नी के बीच में, लेकिन फिर भी उस बात को हमने दबा के अपने हंसी खुशी के माहौल में लेके आने की सोचते हैं।
हाँ हाँ हाँ, हो ही जाता है। हाँ हाँ, लेके आने की सोचा और ये काम किया और ये अभी ये तो ठीक हो गई।
हाँ। हम्म।
तो चलिए बहुत अच्छा है। हाँ।
बाकी काम यही संभालते थे, फॉर्म भरना, कोर्स वगैरह खरीदना और सभी।
<laughs> अच्छा है। हाँ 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 हाँ,
मुझे तो बस पढ़ना था, बस बाकी काम यही करते।
पढ़ाई के लिए छोड़ दिया इन्होंने। हम्म, या हाँ हाँ,
जब ये डिप्रेशन में आई, जब बिल्कुल ऐसा थोड़ा एक बार दम से हताश सा तो हो ही जाता है आदमी, या कि ये क्या हो गया।
हम्म, ये क्या हो गया?
तो मैं जब फिलहाल ये डिप्रेशन में आई, मेरा एग्ज़ाम था जोधपुर गया हुआ था, दो एग्ज़ाम थे, एक जोधपुर था, दो तीसरी डेट को मेरा यहाँ जयपुर ही था।
हम्म। हम्म।
तो घर वालों ने मेरे को बताया भी नहीं फ़ोन पे, तो पहले थोड़ा हुआ था एक दो दिन पहले ये, तो ठीक हो गई थी, हमने ये दवाई ववाई दिलाई।
हम्म।
तो आसपास के लोग वो बता देते हैं ना कि वैसा ये चेड़ा वगैरह का वो है, उस चक्कर में पड़ गए।
आ, कोई भूत प्रेत का असर है, ऊपर का असर है।
हाँ वो है, उस चक्कर में पड़ गए।
हम्म।
लेकिन फिर भी हमने डॉक्टर से दिलाई दिलाई थी, उसमें बोला आप एग्ज़ाम तो दिखाओ कोई दिक्कत नहीं है।
दवा दिलाई या हम्म।
इनसे बात हुई, इन्होंने भी कहा, हेमलता ने भी बोल ठीक हूँ मैं, आप जाओ।
हम्म।
मैं वहाँ से जोधपुर लेकर गया, बात होती रही घर को से, घर वालों ने बोल बिल्कुल ठीक है, इससे बोल वो अभी इधर है इधर है।
हम्म। हम्म।
तो जैसे ही मैं वहाँ से एग्ज़ाम दोनों एग्ज़ाम देख के वापस घर जा रहा था, जब फ़ोन आया, बोले कहाँ पहुँच ले, मैं रास्ता में हूँ।
हम्म। हम्म।
बोले जल्दी आ जाओ, वो तो ज़्यादा बीमार हो गए।
हम्म। हम्म।
उसके बाद में फिर हमने इनको झुंझुनू एक हॉस्पिटल है उसमें एडमिट करवाया।
हम्म। हाँ, झुंझुनू के हॉस्पिटल में, और वहाँ से फिर ट्रीटमेंट करवाया,
जी। ट्रीटमेंट करवाया, साल भर का ट्रीटमेंट चला।
साल भर का ट्रीटमेंट चला। हम्म।
जी सर।
आ, तो आप देखो मित्रों, आप एक बात में से बात, हमें तो पता नहीं था, लेकिन बात में से बात, हाँ आप कुछ कहना चाह रहे
मैं ये जी सर एक बात कहना चाहता हूँ मैं, कोई भी अगर जो पढ़ना चाहती है, लड़की हो चाहे कोई भी हो, उसको पढ़ाओ।
हम्म।
ये ज़रूरी नहीं है कि आप उसको अच्छी कोचिंग में, बड़ी कोचिंग में डालो।
हम्म।
जितना हो सके अपने पास खर्चा है उतना आप उतनी उसको करो।
हम्म।
ऑनलाइन आजकल तो ऑनलाइन खूब अच्छी क्लासें चल रही है यूट्यूब के ऊपर, उससे पढ़ा सकते हो आप।
हम्म। हम्म।
ये बात।
हाँ, तो ऑनलाइन का परिणाम है ही ना सामने सामने।
हाँ खूब अच्छा परिणाम।
हाँ, ऑनलाइन का ही तो परिणाम है ये। आपने कहा अठारह सौ रुपये में कोर्स खरीदा।
जी सर।
<laughs> अठारह सौ रुपये का कोर्स का परिणाम है। देखिए कैसे घर में बच्ची पढ़ी और डिप्रेशन से निकल करके पढ़ गई और ये सारा काम हुआ। आ मित्रों, ये बड़ी, हमें तो पता नहीं था, मुझे तो बिल्कुल पता नहीं था, ये तो बात से बात निकल गई। लेकिन देखो कितना सीखने के लिए यहाँ पर इस सारी कहानी में कि हम लोग कैसे एक अपने डिप्रेशन, अनेक प्रकार के डिप्रेशन, कोई अस्पताल में भर्ती होना ही डिप्रेशन नहीं है, लेकिन पलायन हो जाना, संघर्ष को छोड़ देना, निराश हो जाना, आगे के लिए तैयारी करना का सोच ही बंद कर देना, अनेक तरह के हमारे ऐसे जो है नकारात्मक फैसले होते हैं। तो उन फैसलों से कैसे हमें बचना चाहिए और फिर से ज़िंदगी के संघर्ष में कूदना चाहिए और फिर से हेमलता की तरह 150 में से 143 जैसा बिल्कुल मेरिटोरियस हमको अपना कैरियर बनाना चाहिए। ये बहुत प्यारी बातें हैं। मैं आज हेमलता आपको और संजय जी आपको, आपको दोनों को मैं विदा करता हूँ और बहुत गर्वित करता हूँ। परिष्कार आपके साथ है। हेमलता जब भी जैसा कुछ भी पढ़ना चाहे, हम लोग इसको, हम लोग इसको पढ़ाएंगे, फ्री पढ़ाएंगे।